हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन स्वागत है आपका आपके अपने चैनल earning funda में। सो माय डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे reversal calculator को हम कैसे उपयोग कर सकते हैं, how to use our reversal calculator. जो हमारा nifty का reversal calculator है, इसका उपयोग कैसे करना है, इसकी वीडियो मैं आपके लिए लाइव मार्केट में बना रहा हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं nifty का जो स्पॉट चल रहा है 17433, यानी 17,433 पर चल रहा है। अब सबसे पहला स्टेप हमें क्या करना होता है, जैसा कि आप लोग हमारे फ्री वेबिनार में आते हैं वहां पर भी हम बताने की कोशिश करते हैं। पहला स्टेप क्या है, हर 50-50 की स्ट्राइक प्राइस पर हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस करना है। तो देखिए ये 450 की स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लेते हैं। इसके ऊपर की जो स्ट्राइक प्राइस है 500 की है, यहाँ पर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लेते हैं। नीचे की तरफ अगर हम देखें यहाँ पर जो है 400 की स्ट्राइक प्राइस है, यहाँ पर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्किंग कर लेते हैं। ऐसे आपको हर 50-50 की स्ट्राइक प्राइस पर जो है हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क करना है। ये पहला स्टेप रहेगा आपका। वीडियो लाइव मार्केट में बन रही है, लाइव मार्केट में कोई अपॉर्चुनिटी बनेगी तो वो भी हम फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। ये हमने हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ कर ली। अब आप देखिए प्राइस जो है अभी कौन सी दो स्ट्राइक प्राइस के बीच में चल रहा है, 400 एंड 450, 400 एंड 450। तो अब हमें इन दोनों के बीच में अभी अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करनी है कि यहाँ पर हमें कहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो इसके लिए चलते हैं हम हमारी excel sheet पर। अब excel sheet पर आप देखें तो सबसे पहले आपकी नज़र कहाँ जानी चाहिए, जहां पर हमारा व्हाट्सएप नंबर लिखा है, इसके जस्ट नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, search sell level on swing resistance. Search sell level on swing resistance. इसका मतलब क्या हुआ, अगर कोई स्विंग रेजिस्टेंस बनता है तो वहां से हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी की तलाश कर सकते हैं, सेलिंग अपॉर्चुनिटी हमें सर्च करनी चाहिए। तो अभी देखिए जो हमारा रेजिस्टेंस बनता हुआ दिख रहा है वो कहां पर बनता हुआ दिख रहा है, 17400 के लेवल पर रेजिस्टेंस बनता हुआ दिख रहा है। और सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट भी जो है 17400 के लेवल पर ही बनता हुआ दिख रहा है। यानी अभी वर्तमान का जो डाटा आ रहा है, वर्तमान के डाटा के अकॉर्डिंग मार्केट जो है एक रेंज में फंसा हुआ है। जब तक दोनों में से किसी एक साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं मिलता मार्केट को, मार्केट के ट्रेंडिंग होने की संभावना कम है अभी के डाटा के अनुसार। अब हमें कहां पर ट्रेड का मौका मिल सकता है, इतना हमने देख लिया, सपोर्ट कहां पर बन रहा है, रेजिस्टेंस कहां पर बन रहा है, और ओवरऑल मार्केट जो है जहां यहाँ पर देखेंगे आप search sell level on swing resistance बता रहा है, मतलब ओवरऑल मार्केट जो है बियरिश दिखा रहा है। अभी जो है मार्केट कौन सी स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है, हमें जो सेल की ट्रेड लेनी होती है या पुट की ट्रेड लेनी होती है वो रेजिस्टेंस पर लेनी होती है, स्विंग रेजिस्टेंस पर। स्विंग रेजिस्टेंस कहाँ बनेगा, स्ट्राइक प्राइस के ऊपर बनेगा, ना कि स्ट्राइक प्राइस के नीचे बनेगा। तो अभी स्पॉट कहाँ पर चल रहा है, देखिए 17,413 पर चल रहा है। तो कौन सी स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है, 400 की स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है, 400 की स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है। तो यहाँ पर देखिए एक ये स्विंग रेजिस्टेंस बनता हुआ दिख रहा है हमें, ठीक है। यहाँ से जिन लोगों ने ट्रेड की अपॉर्चुनिटी कैच कर ली होगी उनके लिए तो बेटर है, उनको ट्रेड मिल गया होगा।
लेकिन अभी जो हम बात कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप कि इस शीट का उपयोग कैसे करना है, तो उस स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम चलते हैं। तो हमने देखा स्विंग रेजिस्टेंस कहाँ बन रहा है अभी फिलहाल 400 के ऊपर की स्ट्राइक प्राइस पर। तो हम nifty पर जाकर, हमारी nifty reversal calculator पर जाकर के देखेंगे कि जो 400 की स्ट्राइक प्राइस है वहां पर कॉल राइटर की संख्या ज्यादा है या पुट राइटर की संख्या ज्यादा है। देखिए बीच वाला बॉक्स क्या बता रहा है, ये बोल रहा है सपोर्ट है, इसका मतलब पुट राइटर यानी पुट सेलर की संख्या ज्यादा है। और चेंज इन ओआई पर भी देखेंगे आप तो यहाँ पर भी सपोर्ट लिखा हुआ है, इसका मतलब जो इंट्राडे में नए सेलर इंट्रोड्यूस हुए हैं वो पुट साइड पर इंट्रोड्यूस हुए हैं। पुट साइड पर देखिए कितने अड़सठ हजार चार सौ अट्ठारह और कॉल साइड पर अड़तीस हजार पांच सौ छप्पन। तो ये वाली स्ट्राइक प्राइस पर अभी पुट की अपॉर्चुनिटी सेल करना हमारे लिए जो है रिस्की हो सकता है। तो हमें नेक्स्ट स्ट्राइक प्राइस की तरफ मूव करना है, ऊपर की तरफ मूव करेंगे हम तो अगली स्ट्राइक प्राइस कौन सी दिख रही है हमारे लिए, सत्रह चार सौ पचास की। सत्रह चार सौ पचास की स्ट्राइक प्राइस जब आप देखते हैं तो यहाँ पर देखेंगे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर जो है कॉल राइटर की संख्या ज्यादा है, कॉल सेलर की संख्या ज्यादा है। चेंज इन ओआई में भी अगर हम देखेंगे तो पुट राइटर की संख्या यहाँ पर कम इंक्रीज हुई है, कॉल राइटर की संख्या ज्यादा इंक्रीज हुई है। सत्ताईस हजार कॉल राइटर आए हैं, पुट राइटर केवल बीस हजार के आसपास आए हुए हैं। तो ये वाली स्ट्राइक प्राइस अभी के डाटा के अनुसार हमारे लिए सेलिंग के लिए अच्छी हो सकती है। अब अगर मार्केट सत्रह हजार चार सौ पचास के ऊपर जाता है तो हमें कहां पर सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, सत्रह हजार चार सौ पचास के ऊपर का नंबर देखिए, इस ये वाले बॉक्स में देखिए जो तीन बॉक्स दिख रहे हैं रेजिस्टेंस साइड के, यहाँ पर सत्रह हजार चार सौ पचास से ऊपर का नंबर कौन सा दिख रहा है, सत्रह हजार चार सौ तिरसठ का नंबर दिख रहा है। तो इस लेवल के आसपास जब अगर मार्केट पहुंचता है, कुछ पॉइंट का बफर लेना है, पांच सात पॉइंट का अपन बफर ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं सत्रह हजार चार सौ तिरसठ के लेवल पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर ले रहा हूं। इस लाइन के आसपास अगर मार्केट पहुंचता है तो यहां से हमें जो है पुट की अपॉर्चुनिटी सर्च करनी चाहिए एज पर डेटा, जैसा अभी हमारा डेटा दिखा रहा है। अब अगर मान लीजिए मार्केट वहां पर पहुंचता है और मार्केट के वहां पहुंचते पहुंचते तक ये वाला जो बॉक्स है ये सपोर्ट में बदल जाता है और ये वाला बॉक्स भी जो है वो सपोर्ट में बदल जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि पुट राइटर वहां पर इंक्रीज हो रहे हैं, कॉल राइटर डिक्रीज हो रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में वहां पर हमें ट्रेड लेने से बचना होगा। कहने का मतलब ये है कि जब आप ट्रेड इनिशिएट कर रहे हैं उस समय कॉल राइटर की संख्या ज्यादा होनी चाहिए, कॉल राइटर की जो आर्मी है वो ज्यादा होना चाहिए उस बैटल ग्राउंड में, तो वहां से जो है मार्केट के नीचे आने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से आप इस कैलकुलेटर का उपयोग कर सकते हैं। और डिटेल में अगर इस कैलकुलेटर का उपयोग करना सीखना है आपको तो आप हमारे फ्री वेबिनार में ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री वेबिनार के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर हमने अपनी व्हाट्सएप की लिंक दे दी है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। जब भी हमारा फ्री वेबिनार होगा तो आपको ग्रुप में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, तो फ्री वेबिनार में जरूर अटेंड करिए और वहां से इस शीट को उपयोग करना सीखिए। ये जो शीट है हमारी तीन वेरिएंट में अवेलेबल है। nifty के लिए ये शीट आप देख रहे हैं, इसके अलावा बैंक nifty के लिए हमारे पास में शीट अवेलेबल है, बैंक nifty के अलावा स्टॉक्स के लिए भी शीट हमारे पास में अवेलेबल है। तो स्टॉक्स वाली शीट भी अगर आपको देखनी है, सीखनी है तो आप हमारे फ्री वेबिनार में आ सकते हैं। फ्री वेबिनार में आकर के आ, हमारे Nifty, bank Nifty and stock की जो सीट है उसकी जानकारी आप ले सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल earning funda को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you, thank you very much my dear friends.